Audio Jungle.
जस्त्व संधि के अभ्यास के बाद आज हम परसवर्णसन्धि का अभ्यास करेंगे। परसवर्णसन्धि के भी सूत्र जो है वह लघुसिद्धान्तकौमुदी में हल्सन्धि में निर्दिष्ट किए गए हैं। तो परसवर्णसन्धि के बारे में कई सारे सूत्र है, लेकिन मुख्यतया जो सूत्र है उन सूत्रों का हम अध्ययन करेंगे। मुख्यतया तीन सूत्र हल्सन्धि में परसवर्णसन्धि के बारे में मिलते हैं, जिसमें से प्रथम सूत्र है अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः, द्वितीय है वा पदांतस्य और तोरली, जिसमें से अनुस्वारस्य ययि परसवर्ण जो सूत्र है वह मुख्य सूत्र है। तो चलिए परसवर्णसन्धि का आज हम अभ्यास करते हैं। तो परसवर्णसन्धि के अभ्यास करने से पहले परसवर्ण शब्द का क्या मीनिंग है वह हमें ख्याल होना चाहिए। तो परसवर्ण, तो हमें पता है कि हम कोई भी संधि विभाजन करते हैं, संधि विच्छेद करते हैं या फिर संधि संयोजन करते हैं, तो उसमें दो पद होते हैं। एक तो होता है पूर्व पद और दूसरा होता है परपद। तो पर में जैसा वर्ण हो उनके अनुसार पूर्वम पद के अंतिम अक्षर का जो कोई भी वर्ण हो वह पर जैसा हो जाए, ठीक है, तो वह है परसवर्ण। और पूर्व सवर्ण उसे कहते हैं कि पर में जैसे वर्ण हो उसके जैसा ही पूर्व में वर्ण हो जाए, यानी पर में जैसा है वर्ण उनके साम्य के सदृश होना वही है परसवर्णसन्धि या परसवर्ण कार्य उसे आप कह सकते हैं। तो परसवर्णसन्धि का सूत्र है अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः, अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः। यह जो सूत्र है वह पाणिनीय सूत्राष्टाध्यायी में अष्टम अध्याय के चतुर्थ पाद के अट्ठावनवा सूत्र है, यानी पाणिनि ने इनको अष्टम अध्याय में प्रतिपादित किया है। और वरदराजाचार्य ने हल्सन्धि प्रकरण के अंतर्गत परसवर्णसन्धि में इनका समावेश करते हुए लिखते हैं कि अपदांतस्य अनुस्वारस्य ययि परे परसवर्णः स्यात्। अपदांतस्य अनुस्वारस्य ययि परे परसवर्णः स्यात्। तो देख रहे हैं कि इस सूत्र में मुख्यतया तीन पद है, जिसमें से प्रथम पद है अनुस्वारस्य, दूसरा पद है ययि और तीसरा पद है परसवर्ण। अब आपको विभक्ति का ज्ञान तो आसानी से ही हो रहा होगा। तो अनुस्वारस्य जो है वह क्या है? षष्ठी विभक्त्यंत पद है। परसवर्ण जो पद है वह प्रथमा विभक्त्यंत पद है। और यही जो है यह कौन सी विभक्ति पद है? सप्तमी विभक्त्यंत पद है। तो आप याद कीजिए कि षष्ठी विभक्त्यंत पद जो होता है वह क्या होता है? जैसे हमने इको यणची में देखा था, तो होस चुना चूहू में देखा था, जलाम जशोंते में देखा था, उसी प्रकार यहाँ पर भी अनुस्वारस्य यह षष्ठी विभक्त्यंत पद होने से यह स्थानीय है, यानी अनुस्वार के स्थान पर कार्य इस सूत्र में होगा। और कौन सा कार्य होगा? तो प्रथमा विभक्त्यंत पद वाला जो भी कार्य होगा वह होगा। तो यहाँ पर सूत्र में प्रथमा विभक्त्यंत वाला पद कौन सा है? परसवर्ण, यानी परसवर्ण कार्य होगा। किसके स्थान पर? अनुस्वार के स्थान पर ही परसवर्ण होगा। यह बात आपको याद रखनी है। और कब होगा? तो यही प्रत्याहार परे हो तभी। तो यही प्रत्याहार कहाँ से कहाँ तक है? तो जो व्यंजन के प्रत्या सूत्र है, यानी हयवरट के ह से जो सूत्र शुरू होकर हल्के ल पर्यंत जो है वह सारे व्यंजन को बताते हैं। तो उसमें से ह को छोड़कर हयवरट के य से लेकर कपई के य तक, ठीक है, तो चार अक्षर को, चार वर्णों को छोड़ देना है। कौन कौन से? चार व्यंजनों में से चार वर्णों को छोड़ देना है। तालव्य शकार, मूर्धन्य शकार और दंत्य सकार। इन और हकार को छोड़कर जितने वर्ण है, यानी हयवरट के य से लेकर हल के ल कपई के य पर्यंत, वहाँ तक के वर्ण में से कोई भी वर्ण यदि परे हो तो, यानी कि यही प्रत्याहार में से कोई भी वर्ण परे हो और पूर्व में अनुस्वार हो तो क्या होगा? अनुस्वार को परसवर्ण होगा, यानी पर में कोई भी वर्ण होगा स्पर्श वर्ण का, तो उनके उनके वर्ग का वह वर्ण होगा। तो यही बात वृत्ति में लिखते हैं, लेकिन वह कैसा होना चाहिए? अपदांतस्य, ठीक है, अनुस्वार कैसा होना चाहिए? अपदांतस्य, यानी पदांत में ना होना चाहिए। कोई भी एक संपूर्ण पद है उनका अंत भाग होता है पदांत, तो पदांत से भिन्न यानी किसी के बीच में आ रहा हो वैसा ही। तो अपदांतस्य अनुस्वारस्य यही परे परसवर्णः स्यात्, यानी अपदांत अनुस्वार हो तो ही उसके स्थान पर परसवर्ण होता है। कब? यही प्रत्याहार परे हो तभी अपदांत अनुस्वार के स्थान पर परसवर्ण होता है। कब? जब यही प्रत्याहार परे हो तो, तो यहाँ पर अर्थ भी लिखा हुआ है, अनुस्वार से परे यही प्रत्याहार में से कोई भी वर्ण परे हो तो परसवर्ण होता है। यदि इस रूल को हम आसानी से डिफाइन करें, सूत्र की तरह देखें तो कैसी स्थिति रहेगी, यहाँ पर लिखी हुई है। तो पूर्व में अनुस्वार रहेगा, कैसा अनुस्वार? अपदांत अनुस्वार, और उससे परे यही वर्ण के जो यही प्रत्याहार के जो कोई भी वर्ण है वह उससे परे रहेंगे। तो देखिए यहाँ पर इंग्लिश में भी इसी बात को समझ रहे लेते हैं। हियर देयर इज वन सूत्र अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः। यहाँ पर एक सूत्र है अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः। Here there are one प्रत्याहार। देखिए इसमें इस सूत्र में एक ही प्रत्याहार है, वह है यही प्रत्याहार। यही प्रत्याहार मीन्स ऑल व्यंजन एक्सेप्ट स श स ह। ठीक है, तो यही बात बताई थी मैंने कि भाई तालव्य शकार, मूर्धन्य शकार और दंत्य शकार और हकार को छोड़कर सारे जो व्यंजन है उनका ग्रहण यही में हो जाता है। तो हियर अनुस्वार इज द स्थानी बिकॉज अनुस्वार इज द षष्ठी विभक्ति। जैसे कि बताया कि जो षष्ठी विभक्त्यंत पद होता है वह स्थानीय होता है, यानी उनके स्थान पर कार्य होता है। और सूत्र में जो परसवर्ण पद है वह है प्रथमा विभक्तिक पद। तो लिखते हैं कि परसवर्ण इज द प्रथमा विभक्ति, हेंस इट इज द आदेश। अब प्रथमा विभक्त्यंत पद होता है वह आदेश होता है। परसवर्ण मीन्स अनुनासिक ऑफ द सेम वर्ग ऑफ दैट वर्ण ऑफ यही प्रत्याहार। अब देखिए अनुस्वार के स्थान पर आपको परसवर्ण कार्य करना है, कब? जब यही प्रत्याहार परे हो तो। तो अनुस्वार जो है वह भी नासिका स्थानीय है, तो नासिका स्थानीय अनुस्वार होने से उनके स्थान पर भी जो कोई आदेश होगा वह कैसा होगा? नासिका स्थानीय ही आदेश होगा। लेकिन कैसा आदेश होगा? जब पर में जैसा यही परे होगा। यदि पर में क वर्ग का यही परे है, ठीक है, क परे है तो ग होगा, क्योंकि क वर्ग का नासिका स्थानीय वर्ण कौन है? ग। यदि च वर्ग का कोई अक्षर परे है और पूर्व में अनुस्वार है तो च वर्ग का नासिका स्थानीय वर्ण है ञ, तो क्या होगा? ञ होगा। उसी प्रकार ट वर्ग का यदि कोई वर्ण पर में रहेगा तो अनुस्वार के स्थान में नासिका स्थानीय वर्ण ण परसवर्ण होगा। त वर्ग का कोई अक्षर है पर में तो त वर्ग के वर्ण परे रहते हुए अनुस्वार के स्थान पर क्या होगा? न होगा। तो ऐसी बात आपको याद रखनी है।
और अंतिम जो पद है सूत्र में मध्य में यही, तो यही is the सप्तमी विभक्ति ऑफ यही, ठीक है। तो आप सु औ जस अम ओट सस वो जानते हैं, तो उसमें से सप्तमी विभक्ति एक वचन का जो प्रत्यय है वह है गी, तो यही प्लस गी, गकार के गकार की संज्ञा हो जाएगी, ई बचेगा, यही और ई जोड़ दीजिए, प्रातिपदिक आदि कार्य कर दीजिए तो हो जाएगा यही। तो जो सप्तम विभक्त्यंत पद होता है वह होता है निमित्त होता है। तो वही बात लिखी है, यही is the सप्तमी विभक्ति ऑफ यही, hence it is the eventuality, यानी वह निमित्त रहता है, वह परे हो तभी, यह शर्त है कि यही परे होगा तभी अनुस्वार के स्थान पर परसवर्ण होगा। सवर्ण कहा यानी अनुस्वार के समान ही होना चाहिए। तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ कुछ। तो उसमें से फर्स्ट एग्जाम्पल आपके समक्ष है, उदाहरण के तौर पर अम्बुहु। तो देखिए अम्बुहु का मीनिंग होता है पानी, ठीक है, जल, क्षीर, नीर, आप जो कुछ भी कहे, कई सारे अम्बु के पर्याय है, ठीक है। इंग्लिश में कहे तो वाटर, ठीक है। तो अम्बु मीन्स जल। तो अम्बु में देखिए अम्बु का संधि विच्छेद करेंगे तो यहाँ पर अम्बु ऐसा होगा, ठीक है। यह तो संधि संयुक्त पद है अम्बु, लेकिन उनका जब संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा, अम्बुहु, ठीक है। तो अम जो है वो अनुस्वार है और उससे परे बु है, जो कि बु में जो ब है वह क्या है, प वर्ग का तृतीय वर्ण है। प वर्ग को याद कीजिए, प फ ब भ म, तो ब वर्ण है वह प वर्ग का तृतीय वर्ण है जो कि पर है, और उससे पूर्व में अपदांत अकारोत्तरवर्ती अनुस्वार है, यानी अकार के बाद में अनुस्वार है, अकार के ऊपर अनुस्वार है, तो उस अनुस्वार के स्थान पर परसवर्ण कार्य करेंगे तो क्या होगा, अनुस्वार के स्थान पर परसवर्ण यहाँ देख रहे हैं म हुआ है, तो अम प्लस बुहु अम्बुहु। तो यहाँ परसवर्ण में म ही क्यों हुआ, तो मैंने बताया था कि परसवर्ण यानी पर में जैसा हो ऐसा सवर्ण अनुस्वार के स्थान पर होगा, और अनुस्वार जो है वह नासिका स्थानीय है, इसलिए नासिका स्थानीय ही कोई आदेश होना चाहिए। याद कीजिए नासिका स्थान के वर्णों को, यमंगणनानाम नासिका च, य म ग ण न, यह नासिका स्थानीय वर्ण है। और यहाँ पर भी ब जो है वह क्या है, प वर्ग का है, तो प वर्ग का नासिका स्थानीय वर्ण कौन होगा, नासिका स्थानीय वर्ण है पांच, य म ग ण न, जो कि प्रत्येक वर्ग का एक एक अक्षर है। तो यहाँ पर प वर्ग का नासिका स्थानीय कौन होगा, म होगा। तो इसीलिए यहाँ पर अनुस्वार के स्थान पर क्या हो गया, म हो चुका है। तो मिला दीजिए अम्बुहु।
तो यह बात आपको समझ में आ गई होगी, एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। फिर भी एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर सेकंड एग्जाम्पल जो है वह है शांतः। ठीक है, आप संस्कृत नाटक पढ़ेंगे तो संस्कृत नाटक में कई बार इस शब्द का प्रयोग होता है, शांतम पापम, शांतम पापम, यानी शांत होइए, शांत होइए। ठीक है, कोई गुस्सा कर रहा हो तो भी शांतम पापम, कोई दुखी हो तो भी शांतम पापम। इस शब्द का बारंबार संस्कृत नाट्य जगत में प्रयुक्त होता है। तो यहाँ पर भी शांत शब्द लिखा है, तो शांत शब्द का हम संधि विभाजन करेंगे तब क्या होगा? शाम प्लस तह, शाम धन तह। तो शाम में जो अनुस्वार है उस अनुस्वार के स्थान पर परसवर्ण क्या होगा? परसवर्ण होगा न। न क्यों होगा? क्योंकि पर में है त वर्ग का प्रथम वर्ण त, और त वर्ग परे रहते हुए अनुस्वार के स्थान में जब परसवर्ण करेंगे तो पर में जिस वर्ग का जो अक्षर है उसी वर्ग का अनुस्वार अक्षर होगा। तो यहाँ पर त वर्ग का आद्य अक्षर त पर में है, तो त वर्ग का अनुनासिक वर्ण कौन सा है? याद कीजिए, त वर्ग सबसे पहले त थ द ध न, तो त थ द ध न में से न जो है अंतिम वर्ण, सभी वर्ग का जो अंतिम वर्ण है वह अनुनासिक है। जैसे क ख ग घ ग, ग जो है वह अनुनासिक है। च वर्ग में च छ झ ज़ ञ, तो ञ अनुनासिक वर्ण है, नासिका स्थानीय है। उसी प्रकार प वर्ग का म, ट वर्ग का ण और त वर्ग का नासिका स्थानीय वर्ण है न। तो इसीलिए यहाँ शाम के अनुस्वार के स्थान पर क्या होगा? न हो जाएगा। तो अनुस्वार के स्थान पर न हो चुका है, तो शांतः, तो मिला दीजिए, हो जाएगा शांतः। तो आप सभी को परसवर्ण संधि जो है अनुस्वार के स्थान पर परसवर्ण कौन सा वर्ण होता है, कब होता है, किस स्थिति में होता है, यह सब बातें आपको आसानी से समझ में, यह सूत्र के बारे में आप सभी को समझ में आ गई होगी। तो चलिए कुछ शॉर्ट एक्सरसाइज जो है वह हम करते हैं, जिसमें से प्रथम क्वेश्चन जो है वह है do the संधि विग्रह ऑफ the following संधि। आपको इसकी संधि विभाजन जो है, संधि विच्छेद जो है वह आपको बताना है, जिसमें से फर्स्ट एग्जाम्पल है, फर्स्ट संधि जो है वह है मेद्यंच। तो मेद्यंच की अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः सूत्र के आधार पर संधि विभाजन, संधि विग्रह, संधि विच्छेद कैसे होता है यह आपको बताना है। और दूसरा जो प्रश्न है वह है उक्तंतु। ठीक है, सब क्वेश्चन है उक्तंतु। तो उक्तंतु का भी संधि विभाजन किस प्रकार से होता है अनुस्वार से परसवर्ण के आधार पर आपको बताना है। और सेकंड क्वेश्चन है write the following in the proper way. तो इनको आपको प्रॉपर वे में लिखना है। तो संधि हम पहले से संधि पढ़ते आए हैं, तो मैंने संधि किस प्रकार से लिखा है इसी स्लाइड पर इसका उत्तर भी आपको मिल जाएगा, लेकिन वह क्यों ऐसे सही है प्रॉपर वे, तो उनके रूल्स के साथ आपको बताना है कि किस वजह से वह प्रॉपर वे में यह नहीं लिखा गया है। और दूसरा जो एग्जाम्पल है वह है पांडुः, तो इनको भी प्रॉपर वे में पाणिनीयव्याकरण के अनुसार आपको पांडुः और संधि को सही ठीक करना है। तो आशा है कि आपको आज का जो, जो यह चित्र है, यह जो चलचित्र है परसवर्णसन्धि के बारे में और अनुस्वारस्य ययि परसवर्ण इस सूत्र के बारे में जो आपको बताया है वह आपको आसानी से समझ में आया होगा। अस्तु, धन्यवादः, पुनः मिलामः।